ओम धन्वंतरे नमः। अल्ट्रासाउंड, इसको हम अल्ट्रासोनिक फेशियल भी बोलते हैं। अल्ट्रासाउंड इस शब्द का अगर हम अर्थ देखें तो अल्ट्रा यानी frequency above what can human hear और साउंड यानी आवाज़। इस टेक्निक में हम साउंड वेव्स का उपयोग ड्रग पेनिट्रेशन के लिए करते हैं। हमारा जो मुख्य उद्देश्य है कि हमारे आयुर्वेद मेडिसिन जल्दी से पेनिट्रेट हो, डीपली पेनिट्रेट हो, इसके लिए हम मशीन का उपयोग कैसे करें, यह हमें सीखना है, ताकि हम हमारे पेशेंट को जल्दी कम समय में अच्छे से रिजल्ट दे सके। इस चीज़ के लिए अल्ट्रासाउंड यह एक सबसे सस्ती, अच्छी, कम जगह लेने वाली मशीन है। अल्ट्रासाउंड से मेडिसिन पेनिट्रेशन काफ़ी अच्छे से होता है। अगर अल्ट्रासाउंड की हम मेडिकल टर्म्स के हिसाब से डेफिनेशन देखें तो a way of using sound waves to look inside the human body. Ultrasound का उपयोग हम एस्थेटिक, कॉस्मेटिक पर्पज के अलावा सोनोग्राफी में भी करते हैं। सोनोग्राफी के लिए का इस्तेमाल हमें पता ही है। इसके अलावा इंडस्ट्रीज, नेवी या जहाज में भी इसका उपयोग होता है। पानी से ज़मीन कितनी दूरी पर है यह पता लगाने के लिए अल्ट्रासाउंड का इस्तेमाल होता है। ड्रग पेनिट्रेशन के लिए कॉस्मेटिक ट्रीटमेंट में हम इसका इस्तेमाल करते हैं। फिजियोथेरेपी में भी यह इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल होता है। Ultrasound is sound energy in the form of wave having frequency above the human hearing. हमारे हियरिंग की जो फ्रीक्वेंसी है वह 20 किलो हर्ट्ज तक रहती है। यहाँ पर हम इससे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी का इस्तेमाल करते हैं।
हम जो कॉस्मेटिक पर्पज़ में एस्थेटिक ट्रीटमेंट में अल्ट्रासाउंड का यूज़ करते हैं, अगर उसकी हम डेफिनेशन देखें तो अल्ट्रासोनिक फेशियल में हम high level sound waves technology के माध्यम से ड्रग पेनिट्रेशन करते हैं। इस वजह से cellular renewal, repair, muscle toning, blood circulation, lymphatic drainage बढ़ता है। इस अल्ट्रासाउंड मशीन का इस्तेमाल हम face, neck, arm, breast, stomach, hips, buttock, legs इन अवयवों पर कर सकते हैं। यानी लगभग हम पूरे बॉडी पर इसका इस्तेमाल विथ कॉशन कर सकते हैं। How does it work? यह मशीन कैसे काम करती है? जब हम अल्ट्रासोनिक फेशियल करते हैं तब वेव्स मसल, टेंडन, बोन में एब्सॉर्ब होते हैं और बोन जैसे हार्ड सब सरफेस से यह रिफ्लेक्ट भी होते हैं। इस वजह से वहाँ पर स्थानिक तापमान बढ़ता है। स्थानिक तापमान बढ़ने के वजह से वहाँ की ऑक्सीजन डिमांड बढ़ती है और उस वजह से वेस्ट प्रोडक्ट टॉक्सिन्स बाहर निकलते हैं। इस तरह से अल्ट्रासोनिक फेशियल एंटीबैक्टीरियल और क्लींजिंग एक्शन दिखाता है। एंटीबैक्टीरियल और क्लींजिंग एक्शन का फ़ायदा हमें एक्ने जैसे कंडीशन में होता है। नए एक्ने आना कम होते हैं। जब पेशेंट को एक आध दूसरे एक्ने, एक आध दूसरे एक्ने आते रहते हैं, ऐसे कंडीशन में अगर यह ट्रीटमेंट हम करेंगे तो उसके वजह से टॉक्सिन्स, वेस्ट प्रोडक्ट स्किन से बाहर निकलेंगे और पोर्स ओपन होंगे, ब्लॉक पोर्स नहीं रहेंगे। इस वजह से एक्ने आने के परसेंटेज कम होते हैं। दूसरी तरह यह ऐसे काम करता है कि इस वेव्स के माध्यम से सेल मेम्ब्रेन का फास्ट रिपीटेड स्ट्रेचिंग और श्रिंकिंग होता है। इस वजह से कोलेजन, इलास्टिक, इलास्टिन का प्रोडक्शन बढ़ता है।
यह एक्शन हमें एंटी एजिंग पर्पज़ में काम आती है। रिंकल, लाइंस, इस स्किन टाइटनिंग, इस जगह पर यह एक्शन काम आकर स्किन टाइट होती है, रिंकल्स कम होते हैं। हम जिस पर्पस से ज़्यादातर यह मशीन इस्तेमाल करते हैं वह यह है कि इससे ड्रग पेनिट्रेशन काफ़ी अच्छा होता है। ड्रग पेनिट्रेशन के लिए खास करके हम अल्ट्रासाउंड मशीन का इस्तेमाल करते हैं। हम जो हमारे आयुर्वेदिक तेल, क्रीम्स और ख़ास कर कर जेल एप्लीकेशन के लिए इस मशीन का ज़्यादा फ़ायदा होता है। इस वजह से इनका डीप पेनिट्रेशन होके हमें ज़्यादा अच्छे रिज़ल्ट मिलते हैं। हम, हमें पता ही है कि जब भी हम लोकल एप्लीकेशन लगाते हैं तो उनका ज़्यादातर अंश स्ट्रेटम कॉर्नियम में ही होता है। स्किन के ऊपर की जो लेयर है उसको यह लोकल एप्लीकेशन इजीली क्रॉस नहीं कर सकते। इस बैरियर को यह एप्लीकेशन क्रॉस नहीं करते। इस वजह से स्थानिक चिकित्सा लोकल एप्लीकेशन से हमें उतने जल्दी फास्ट रिजल्ट नहीं मिलते। इसके लिए हम जनरली एब्रेजन ट्रीटमेंट करते हैं। Crystal derma abrasion, diamond derma abrasion या हाइड्राफेशियल के माध्यम से हम स्ट्रेटम कॉर्नियम की ऊपरी परत को निकालते हैं ताकि ड्रग पेनिट्रेशन अच्छे से हो सके। मगर कुछ जगह एब्रेजन के लिए लिमिटेशंस है। कभी-कभी जैसा कि एब्रेजन करने के बाद हमें सन एक्सपोजर टालना होता है, हमारी त्वचा नाजुक होती है, इसके लिए उसकी केयर लेनी होती है, लेकिन कभी-कभी क्लाइंट्स को यह चीज़ें पॉसिबल नहीं रहती या अल्ट्रा एब्रेजन ट्रीटमेंट को आधा घंटा लगेगा, क्लाइंट के पास समय नहीं होता, या कभी-कभी क्लाइंट फर्स्ट टाइम क्लिनिक में आता है और हमारे पास पेशेंट ज़्यादा रहते हैं, प्रोसीजर के लिए हमारे पास समय नहीं होता। ऐसे समय हम अल्ट्रासाउंड का इस्तेमाल अच्छे से कर सकते हैं। अगर ऐसे समय हम अल्ट्रासाउंड का इस्तेमाल करेंगे तो ड्रग पेनिट्रेशन काफ़ी अच्छे से होता है।
स्ट्रेटम कॉर्नियम में 30 परसेंट तक पानी होता है। इस वजह से अल्ट्रासाउंड के वेव्स स्ट्रेटम कॉर्नियम को इजीली पास करके डीप पेनिट्रेशन इफेक्ट दिखाते हैं। बहुत से बार यह मैं मेरा प्रैक्टिकल अनुभव बता रहा हूँ कि पेशेंट ऑलरेडी एक से दो डॉक्टर की ट्रीटमेंट लेके आया हुआ रहता है, उसे कुछ तो भी हटके ट्रीटमेंट चाहिए होती है, क्योंकि उसने गोलियाँ, टैबलेट, क्रीम यह सब किया हुआ है। मशीन ट्रीटमेंट के लिए वह हमारे पास आता है। फर्स्ट विजिट रहती है, उसकी मेंटेलिटी रहती है कि हमें मशीन ट्रीटमेंट से ही आज स्टार्ट करना है। अपने पास ओपीडी रहती है, समय भी कम रहता है और ऐसे समय हम पेशेंट की इच्छा के लिए और हमारे ड्रग पेनिट्रेशन को बढ़ाने के लिए भी अल्ट्रासाउंड प्रोसीजर कर सकते हैं। ऐसे समय हमें 10 से 15 मिनट ही एक्स्ट्रा लगने वाले हैं। क्लाइंट को भी ऐसे लगेगा कि फर्स्ट विजिट से ही हमारी मशीन ट्रीटमेंट स्टार्ट हो गई है। या कभी-कभी ऐसा भी होता है कि हमें पेशेंट को मेडिसिन भी देना है, कुछ तो भी नया दिखे इसलिए उसको मशीन ट्रीटमेंट भी करना है और उसकी कॉस्टिंग भी बढ़ाना नहीं है। अगर हम डर्मा एब्रेजन करते हैं तो वहाँ पर हमें समय भी ज़्यादा देना है, इस वजह से ट्रीटमेंट कॉस्टिंग भी बढ़ने वाली है। तो ऐसे समय हम अल्ट्रासाउंड का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर सब चीज़ें होने वाली है, पेशेंट को प्रोसीजर भी होने वाली है, अल्ट्रासोनिक करने की वजह से हमारा ड्रग पेनिट्रेशन डीपली भी होने वाला है, यानी पेशेंट को रिजल्ट भी थोड़े से ज़्यादा अच्छे से मिलने वाले हैं। उसे एक ही प्रोसीजर हम कर रहे हैं पाँच से दस मिनट की, उस वजह से उसको कॉस्टिंग भी ज़्यादा लगने वाली नहीं है। जनरली यह चीज़ें बताई नहीं जाती, लेकिन मैं इसके लिए बता रहा हूँ क्योंकि हमें इस तरह के टेक्निक्स अगर हम इस्तेमाल करेंगे तो ही ओपीडी फास्ट और अच्छे से ग्रो होगी। अगर हम एब्रेजन कर के अल्ट्रासाउंड करते हैं तो हम ज़्यादा अच्छे से ड्रग पेनिट्रेशन कर सकते हैं। अगर हमें कंपैरिजन करना है कि डायरेक्ट अल्ट्रासोनिक फेशियल ट्रीटमेंट की और एब्रेजन ट्रीटमेंट के बाद अल्ट्रासोनिक की, तो कहाँ अच्छे रिजल्ट दिखेंगे? तो एब्रेजन करने के बाद ही हमें अच्छे रिजल्ट दिखते हैं कंपेरेटिवली एब्रेजन न करते हुए ट्रीटमेंट की तो।
मगर जैसे कि कुछ पॉसिबिलिटीज़ मैंने अभी बताए तो ऐसे समय हम डायरेक्टली अल्ट्रासोनिक कर सकते हैं। बहुत से बार हमें डर्मा एब्रेजन करने के बाद क्लाइंट को आठ दिनों से उसे कैसे रिज़ल्ट आए या कुछ मेडिसिन चेंज करना है क्या, इसके लिए बुलाना होता है। ऐसे समय हम अल्ट्रासोनिक ट्रीटमेंट के लिए उसे बुला सकते हैं। आठ दिन के बाद वापस उसकी अल्ट्रासोनिक ट्रीटमेंट कर सकते हैं। इस वजह से क्लाइंट को भी बार बार आने में परेशानी नहीं होती, उसे भी लगता है कि हम ट्रीटमेंट के लिए आ रहे हैं और हमें भी उसका फॉलोअप देखना होता है। या कभी-कभी हम डीप एक्सफोलिएशन कर लेते हैं। एब्रेजन ट्रीटमेंट में हमारे से डीप एक्सफोलिएशन होता है, पेशेंट में रेडनेस वगैरह यह सब चीज़ें आ जाती है और ऐसे समय हमें पेशेंट को तीसरे चौथे दिन ही रेडनेस कम हुआ कि नहीं हुआ यह देखने को बुलाना होता है। ऐसे समय भी हम अल्ट्रासाउंड का कारण बोल के उसे क्लिनिक में बुला सकते हैं और रेडनेस नहीं रहा तो हम थर्ड डे भी ड्रग पेनिट्रेशन के लिए कम समय के लिए अल्ट्रासोनिक ट्रीटमेंट कर सकते हैं। क्लिनिकली कभी-कभी यह चीज़ें होती है, डीप एक्सफोलिएशन हो जाता है और अगर हम क्लाइंट को बोलते हैं कि हमारे से डीप एक्सफोलिएशन हो गया, उस वजह से रेडनेस आ गया, आप तीन दिन के बाद दिखाने के लिए आइए, तो हमें बहुत से चीज़ों का एक्सप्लेनेशन देने की ज़रूरत पड़ती है। क्लाइंट के मन में भी डर रहता है कि क्योंकि फेस ट्रीटमेंट के लिए अगर आपने देखा होगा तो क्लाइंट इजीली जो उसकी सोप्स रहती है, क्रीम रहती है, वो भी बदलने को तैयार नहीं होता। उसके मन में सौ सवाल उठते हैं, यह मुझे सूट होगी क्या, इससे मुझे रैशेश आएंगे क्या, चेहरा ख़राब तो नहीं होगा, काला तो नहीं होगा। और ऐसे समय अगर रेडनेस वगैरह हमारे से हुआ, यह अगर क्लाइंट को मालूम होता है तो वह और ज़्यादा पैनिक हो सकता है। तो यह कुछ ट्रिक्स है कि जिसका इस्तेमाल करके हम पेशेंट को फॉलोअप को बुला सकते हैं।
यह सब चीज़ें हमें प्रैक्टिस में करने की ज़रूरत पड़ती है। यह एक मेरा अनुभव है, इसके लिए मैं आपको यहाँ बोल रहा हूँ। आप यहाँ पर स्लाइड में देख रही होगे कि अलग अलग फ्रीक्वेंसी से कितना डीप पेनिट्रेशन होता है। कुछ अल्ट्रासोनिक मशीन्स में अलग अलग फ्रीक्वेंसी होती है। फ्रीक्वेंसी जितनी कम रही उतना डीप पेनिट्रेशन होता है। एक हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी का इस्तेमाल हम जहाँ पर टिश्यू मसल्स ठीक होते हैं वहाँ पर कर सकते हैं, जनरली पूरे बॉडी पर इस्तेमाल कर सकते हैं। थ्री मेगाहर्ट्ज़ फेशियल एरिया में यूज़ होता है। फाइव मेगाहर्ट्ज़ यहाँ पर फ्रीक्वेंसी बढ़ने की वजह से पेनिट्रेशन डीपली नहीं होता, तो फाइव मेगाहर्ट्ज़ हम डेलिकेटेड एरिया जैसे आँखों का रीजन रहता है यहाँ पर कर सकते हैं। इसकी एक्शन कैसे होती है हमने देखा है, इस वजह से इसके बेनिफिट्स क्या मिल सकते हैं यह हमें इजीली समझ जाता है। Stimulation of blood circulation, local blood circulation stimulation होता है, इस वजह से टॉक्सिन्स इजीली बाहर निकलते हैं, फ्रेशनेस फील होता है, स्किन शाइनी भी होती है। यह इंस्टेंट ट्रीटमेंट के बाद में होने वाले बेनिफिट्स है। लिम्फेटिक ड्रेनेज बढ़ता है, enhances skin care product performance. यह चीज़ें हमें सबसे ज़रूरी है क्योंकि हम हमारे स्किन केयर प्रोडक्ट का डीप पेनिट्रेशन इस ट्रीटमेंट से करते हैं। इस चीज़ के लिए यह प्रोसीजर काफ़ी अच्छी है। फर्म एंड टाइटन स्किन, इसके बारे में हमने पहले देखा ही है। Diminish wrinkles and fine line, improve skin texture and tone, increase cell metabolism, fades scar, age spot, refine large pores.
हम प्रैक्टिस में जैसे कि कोई तालुका प्लेस पे प्रैक्टिस कर रहा हो, वहाँ पर डर्मेटोलॉजिस्ट नहीं है, ऐसे समय जनरली लोगों को मशीन सेटअप का क्लिनिक ज़्यादा अच्छा लगता है। लोगों को कुछ तो भी नया चाहिए और हमारे सेटअप का बेनिफिट यह रहता है कि हम मॉडर्न मशीन इस्तेमाल कर रहे हैं, मगर साइड इफ़ेक्ट ना रहने वाले या कम साइड इफ़ेक्ट रहने वाले हार्मफुल केमिकल फ्री हमारे प्रोडक्ट्स यूज़ करने वाले हैं। क्लाइंट को दोनों भी चीज़ें एक जगह मिल रही है, उन्हें मशीन ट्रीटमेंट भी मिल रही है जिस वजह से जल्दी रिज़ल्ट आने वाले हैं और हार्मफुल केमिकल फ्री प्रोडक्ट भी मिल रहे हैं जिसकी वजह से साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होने वाले। तो यह पब्लिसिटी का एक अट्रैक्शन करके हम नंबर ऑफ़ पेशेंट बढ़ा सकते हैं। अगर हमने ठहराया है या हमें लोगों को दिखाने के लिए फ़र्स्ट सेटिंग में ही मशीन ट्रीटमेंट स्टार्ट करना है ताकि लोगों को लगे कि इस क्लिनिक में काफ़ी सारी मशीन्स है और मशीन ट्रीटमेंट की वजह से हमें बाकी डॉक्टर से जल्दी रिज़ल्ट आते हैं। मशीन्स रहने की वजह से हमारे पास अगर पेशेंट की संख्या बढ़ रही है तो ऐसे समय फ़र्स्ट ट्रीटमेंट में चॉइस ऑफ़ मशीन में अल्ट्रासोनिक का इस्तेमाल हम अच्छे से कर सकते हैं। कॉन्ट्रा इंडिकेशन, यह सबसे ज़रूरी चीज़ है। हमें यह ट्रीटमेंट किस क्लाइंट में नहीं करना, किस कंडीशन में नहीं करना, यह हमें पता रहना ज़रूरी है। Pustular skin disorders, viral skin diseases, generally कोई भी मशीन ट्रीटमेंट हम इन दोनों अवस्थाओं में नहीं करते। पुस्चुलर स्किन डिसऑर्डर्स में एक्यूट एक्ने भी आते हैं, एक्ने की कंडीशन में भी हम यह नहीं करते। एक आध दूसरा एक्ने रहा तो उतना एरिया छोड़ के बाकी जगहों पर यह ट्रीटमेंट कर सकते हैं। फेशियल नर्व पैरालिसिस, प्रेगनेंसी और लैक्टेशन में भी जनरली हम सभी ट्रीटमेंट्स अवॉइड करते हैं। इम्प्लांट पेसमेकर, अगर इम्प्लांट या पेसमेकर रहा, दांत में इम्प्लांट्स रहे, ऑर्थो ट्रीटमेंट के लिए कुछ क्लिप्स लगाए हुए हैं, तो ऐसे जगह हम यह ट्रीटमेंट नहीं कर सकते। कार्डियोवैस्कुलर एंड ऑन्कोलॉजिकल डिसऑर्डर्स में भी हमें यह नहीं करना। एक्यूट साइनसाइटिस रहा, psoriasis, chronic dermatitis, trigeminal neuralgia, इन कंडीशन में भी हमें यह प्रोसीजर नहीं करना। यह प्रोसीजर हमें इंटरनली भी नहीं करना है। माउथ के अंदर से या इंटरनल ऑर्गन में हम यह प्रोसीजर नहीं करते। नेक रीजन में जब हम प्रोसीजर करते हैं तो थायराइड ग्लैंड के सराउंडिंग में भी यह प्रोसीजर हमें नहीं करना है। यह चीज़ हमें ध्यान रखना है। Open sores, wound, infected area में भी जनरली हम कोई भी प्रोसीजर नहीं करते। बिफोर ट्रीटमेंट, ट्रीटमेंट के पहले हमें क्या करना है? ट्रीटमेंट के पहले हमें पेशेंट काउंसलिंग अच्छे से करना है। उसे ट्रीटमेंट का शेड्यूल करते समय ही हमें बताना है कि आपको हार्श स्किन केयर प्रोडक्ट चार दिन पहले इस्तेमाल नहीं करना। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ यह है कि पेशेंट आने के बाद वह कौन से कॉस्मेटिक्स यूज़ करता है, कौन से सोप्स यूज़ करता है, इसकी डिटेल हिस्ट्री हमें लेना होता है। अगर प्रोसीजर के हिसाब से कुछ लोकल एप्लीकेशन हमें बंद करना हो, जैसा कि स्टीरॉयडल क्रीम अगर वह इस्तेमाल कर रहा है तो उसका हमें ध्यान रखना ज़रूरी है। क्लाइंट की लोकल एप्लीकेशन की हिस्ट्री लेना बहुत ज़रूरी है। उसे एक्सेसिव सन एक्सपोजर पहले दो दिन से बंद करने को बोलना है। इसके लिए अगर उसे बाहर जाना ही है तो रुमाल, कैप, गॉगल पहन के जाने को बोलना है ताकि डायरेक्ट सन एक्सपोजर नहीं होने वाला। अल्ट्रासाउंड की ट्रे बनाने के लिए हमें चाहिए gauze piece, gloves, हेयर बेल्ट और जो जेल हम लगाने वाले हैं। ज़्यादा चीज़ें भी हमें नहीं लगती। जैसे कि हमने पहले भी देखा है कि हम फर्स्ट सेटिंग में जब हमारे पास पेशेंट की गर्दी रहती है तभी भी यह प्रोसीजर करना है तो हमें कुछ ज़्यादा चीज़ें लगने वाली नहीं है। हम एक मिनट में ट्रे बना सकते हैं। गॉज ऑलरेडी हमारे पास तैयार रहते हैं, जो भी जेल पेनिट्रेट करना है वो भी तैयार है। सिर्फ हमें पेशेंट को चेयर पे लेटाना है और प्रोसीजर स्टार्ट करना है। यानी प्रोसीजर को समय भी ज़्यादा नहीं लगता, इन्वेस्टमेंट भी ज़्यादा नहीं है, मशीन को भी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं लगती और इंस्टेंट फास्टली हम प्रोसीजर कर सकते हैं। प्रोसीजर में पेशेंट को भी कुछ फीलिंग नहीं होते, सिर्फ प्रोब थोड़ा सा गर्म होता है और साउंड एनर्जी के भास उसे होता है। वाइब्रेशन के जैसा माइल्डली इफेक्ट कुछ कुछ क्लाइंट्स में भी क्लाइंट में ही होता है, यानी क्लाइंट को भी कुछ इस प्रोसीजर से तकलीफ नहीं होती। मेन प्रोसीजर हमें कैसे करना है, रुग्ण की त्वचा को क्लीन करना है, इक्विपमेंट को सैनिटाइज करना है, क्लाइंट को पूरी प्रोसीजर समझा के बोलना है। हमें जो भी मेडिसिन पेनिट्रेट करना है वह जेल, जनरली हम जेल का इस्तेमाल इस प्रोसीजर में ज़्यादातर करते हैं। वह जेल हमें क्लाइंट के फेस पर, अल्ट्रासाउंड के हेड पर लगाना है। हमें मशीन स्टार्ट करके प्रोब घुमाना है। प्रोसीजर करते समय अगर बीच में जेल क्रीम कम लग रही है तो हम बीच में जेल क्रीम डबल भी लगा सकते हैं। पानी का इस्तेमाल भी बीच में बीच में कर सकते हैं। पानी के इस्तेमाल से वेव्स डीपली जाते हैं, डीप पेनिट्रेशन दिखाते हैं। रुग्ण के कंफर्ट के हिसाब से हमें इंटेंसिटी एडजस्ट करना है। प्रोसीजर करते वक्त हमें ध्यान रखना है कि प्रोब एक ही जगह पर बहुत देर तक ना रहे, क्योंकि प्रोब गर्म होता है, उस वजह से पेशेंट अनकंफर्ट होना, बर्न जैसे होना, यह चीज़ें लग सकती है।
हम फेस के सेंटर से आउटसाइड या बॉटम से टॉप तक यह प्रोसीजर कर सकते हैं। यानी फोरहेड पे हमें सेंट्रल से लेटरली, चीक्स पे दो ऑप्शन है, बॉटम टू टॉप या मिडल टू लेटरल। इस तरह से हमें प्रोब घुमाना है। प्रोसीजर पूरी होने के बाद एक्सेस जेल निकालना है। पोस्ट केयर या पोस्ट प्रोसीजर इसके साथ हम क्या कर सकते हैं? अगर हमने डर्मा एब्रेजन किया तो कोल्ड प्रोब हमें घुमाना ही है क्योंकि पोर्स ओपन होते हैं। लेकिन सिर्फ हमने अल्ट्रासाउंड किया तो हम उसके बाद में फेस मास्क अप्लाई कर सकते हैं। फेस मास्क हम इजीली इस प्रोसीजर के बाद में अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट केयर पोस्ट केयर हमें क्लाइंट को समझाना है और लिख के देना है। जनरली लिख के देना बहुत ज़रूरी है कि पोस्ट केयर क्लिनिक में करते समय हमें उसे सनस्क्रीन या मॉइस्चराइज़र आवश्यकता अनुसार लगाना है। पेशेंट को काउंसलिंग करना है कि उसे एक दिन तक 24 घंटे तक साबुन या फेस वॉश का इस्तेमाल नहीं करना, छः घंटे तक सिंपल वाटर से भी चेहरा क्लीन नहीं करना है, दो दिन तक मेकअप नहीं लगाना है, डायरेक्ट सन एक्सपोजर अगले दो दिन तक अवॉइड करना है। यह चीज़ें हमें पेशेंट को समझा के बोलना है, उसे लिख के देना है। इस तरह से इस छोटे से मशीन का इस्तेमाल हम हमारे प्रैक्टिस में बहुत जगह पर कर सकते हैं। फर्स्ट प्रोसीजर के समय हमें गड़बड़ रही तब क्लाइंट को ज़्यादा पैसे नहीं खर्चा कराना है, तब बहुत से जगह इस छोटे से मशीन का उपयोग होता है। Thank you.